हो रही हैं और क्या कुछ नया होने वाला है?
जो भी नया होगा आपको देखने को मिलेगा, अच्छा होगा, पिछली बार से ही अच्छा होगा। आपने देखा होगा जब पहली बार हम लोग शुरू किए थे उसके अगले साल अच्छा हुआ, इस बार भी उसी तरह अच्छा होगा, ज़्यादा अच्छा होगा, आपको बहुत आनंद आने वाला है और सब चीज़ ठीक होगा।
हर बार कहीं न कहीं से बाहर से किसी न किसी को बुलाया जाता है अन्य देशों से, इस बार भी किसी को मेहमान।
आएंगे ना, आएंगे, बहुत से लोग आएंगे, बाहर के लोग भी आएंगे, हम और भी लोगों को, गेस्ट को इसमें आमंत्रित करने वाले हैं और बहुत भव्य कार्यक्रम होने वाला है श्री राम जी के।
आपने निरीक्षण किया है यहाँ पे, जो आपने देखा टूटे हुए हैं जो रोड पे, आपने भी अभी डांट फटकार लगाई है, क्या निर्देश दिया गया?
देखिए आप बताएं, अभी जो टूटा हुआ है या जो निर्माणाधीन है, किसी का लोकार्पण नहीं हुआ है, ठीक है, ये अभी निर्माणाधीन ही माना जाएगा और इसीलिए मैंने कहा कि इसको 30 तक सभी चीज़ों को कंप्लीट करो और 30 तक कंप्लीट नहीं करने पर कार्रवाई करने के लिए भी उनसे कहा है। और डीएम को भी कहा कि वो जांच के चाहे तो कर लें या इन लोगों के साथ बैठ करके कोऑर्डिनेशन करा लें, कोऑर्डिनेशन करा करके किसी तरह इसको 30 तक ठीक कराना है। सिंचाई विभाग के काम है, निर्माण निगम के काम है, दोनों को मैंने, दोनों के अधिकारी भी हमारे साथ हैं, सबको मैंने कहा है कि सब लोग देख करके और इसको 30 तक पूरा बढ़िया तैयार।
अच्छा, दीपावली के समय राम की पैड़ी की किस तरह से वो सजावट, इस तरह से कि उसी तरह से पानी निकलता रहे लोग।
यहाँ अलग है, यहाँ अलग है, सबका अलग अलग महिमा है, सबका अलग अलग महात्म है और सबकी अलग अलग रचना है। कभी भी एक दूसरे से तुलना नहीं की जा सकती। हम लोग प्रयास करते हैं कि चीज़ें जो भी हों अति सुंदर हो, ज़्यादा सुंदर हो, इतनी सुंदर हो कि सबको अच्छा लगे और उसमें दैवी प्रस्तुतिकरण भी हो।
तो ये जो आज बैठक आपने किया है, उस बैठक में किन किन बिंदुओं पे बात हुई है अगर देखा जाए?
विकास कार्यों पर हुआ और भी लॉ एंड ऑर्डर पर हुआ। एक Ayodhya जो हमारी पूज्य श्री राम की जन्मभूमि है, इस Ayodhya नगरी के विकास के संबंध में चर्चा हुई। इसको पर्यटन स्थल के रूप में ठीक से और भी ज़्यादा, यहाँ पर अभी मैं देखा हज़ारों की संख्या में रोज़ लोग आ रहे हैं, उनके लिए कुछ अलग से और भी व्यवस्था किया जाए, ये सब चीज़ों को देखा गया।
अच्छा सर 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 एक लास्ट सर, कितना बजट एलोकेट किया गया है इस बार दीपावली को लेकर के?
सर, क्या आप सब जो विकास कार्य यहाँ पे हो रहे हैं उसको लेकर संतुष्ट हैं आप क्या?
और इस
सब मालूम हो जाएगा आपको, सब मालूम हो जाएगा बजट के बाद। और विकास की प्रक्रिया सतत चल रही है। 2017 के पूर्व यहाँ पर जब तक आदरणीय योगी जी की सरकार नहीं थी, आदरणीय मोदी जी के बार बार कहने के बाद भी यहाँ कोई विकास के काम नहीं चल रहे थे। Ayodhya को एकदम उपेक्षित कर दिया गया था। Ayodhya के बारे में ये कहा जाता था कि इसको विकास से परे रखो। यहाँ विकास मतलब आपको खुद यहाँ से जो जुड़े होंगे तो आपको ध्यान होगा कि Ayodhya जो श्री राम की नगरी है, जहाँ से रामराज की परिकल्पना चरितार्थ होती है, जो सर्वोच्च राज्य प्रशासन की व्यवस्था है, उस रामराज के परिकल्पना वाले Ayodhya श्री राम की, पूज्य श्री राम के जन्मभूमि से जन्मभूमि को उपेक्षित रखा गया। कोई भी सरकार, आपको अनुमान होगा, कोई भी सरकार किसी भी प्रकार का कोई विकास कार्य यहाँ करना नहीं चाहती थी। हमने इसको नगर निगम और विभिन्न तरीकों से इसको विकसित करने का प्रयास किया है और ये आध्यात्मिक पर्यटन स्थल का सबसे बड़ा केंद्र आने वाले दिनों में बनेगा।
सर कल्याण सिंह।